नमस्कार, मैं Dr. Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सभी की UGC NET की तैयारी अच्छी चल रही होगी और आखिरी समय में आप अपने को तैयार कर चुके होंगे कि किसी भी तरीके का प्रश्न पूछा जाएगा, हम उसका अच्छे से जवाब देंगे। प्रिय विद्यार्थियों, आपके मन में ज़रूर आ रहा होगा कि आप री एग्जाम में बैठने जा रहे हैं और UGC NET RE-EXAM के अगर हम 21 अगस्त से जो भी एग्जाम्स हुए हैं उनके ऊपर विश्लेषण करें तो कुछ विद्यार्थियों से बातचीत करने के बाद जो मुझे पता चला तो मुझे लगा कि आप सभी से उसके बारे में चर्चा करूं। तो यही पता चला है कि री एग्ज़ाम का जो पेपर हो रहा है अब वो ऑनलाइन मोड द्वारा हो रहा है और ऑफलाइन जो एग्ज़ाम हुआ था इसके पहले जून में, उससे थोड़ा सा अलग है। जो भी प्रश्न हैं वो लेंदी आ रहे हैं, यानी लंबे लंबे प्रश्न पूछे जा रहे हैं, जिसके वजह से समय प्रबंधन ज़रूरी हो गया है। और पेपर वन की अगर हम बात करें तो उसकी हिंदी कठिन यहाँ पर है, ख़ासतौर से अगर दूसरे शब्दावली में हम कहें तो गूगल ट्रांसलेट जो हिंदी होती है उसी टाइप की हिंदी यहाँ पर दिखाई पड़ रही है। तो जाहिर सी बात है कि जब भी हम री एग्ज़ाम में जाते हैं तो री एग्ज़ाम अपेक्षाकृत कठिन होते हैं। मैं अगर अपना अनुभव शेयर करूं तो कई बार री एग्ज़ाम में बैठने का मौका मिला था। एक मुझे री एग्ज़ाम अभी याद है डीएसएसबी पीजीटी हिंदी का, जिसमें कि री एग्ज़ाम होने का जो कारण था कि एक ही गाइड से ढेर सारे सवाल पूछ लिए गए थे तो उसको री एग्ज़ाम कराना पड़ा। लेकिन जब दोबारा पेपर हम देने गए तो पेपर बहुत कठिन था। वो ऐसा पेपर था जिसमें कि पाश्चात्य काव्यशास्त्र से ढेर सारे सवाल थे और आप उम्मीद कर सकते हैं कि ग्यारहवीं बारहवीं में पाश्चात्य काव्यशास्त्र कितना पढ़ाया जाता है, न के बराबर ही होता है। फिर भी उस एग्जाम में जो पेपर बनाने वाले ने बनाया था इतना कठिन था उस दौर के दृष्टिकोण से कि उसका मूल्यांकन हम कठिन के रूप में ही कर सकते थे। तो यहाँ पर जब हम री एग्जाम में जा रहे हैं तो आप अपने दिमाग में पहले से ही इस चीज़ को बनाकर चलेंगे कि पेपर जो होगा जून की अपेक्षा कठिन होगा। इस चीज़ को पहले से ही आपको बना के जाना पड़ेगा, जिससे कि आपके ऊपर मनोवैज्ञानिक दबाव नहीं रहेगा, आप उसको संभाल लेंगे। और ऑनलाइन मोड पर है, इसके पहले आप ऑफलाइन दिए थे। इसमें बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी होंगे जो ऑफलाइन के पहले भी कई बार ऑनलाइन एग्जाम में बैठे होंगे। तो जैसा पेपर आ रहा था उसी पैटर्न पर आ रहा है, बस उसमें अब सीधे सीधे प्रश्नों के साथ साथ लंबे लंबे प्रश्न पूछे जा रहे हैं जिनको कि पढ़ने में वक्त लग रहा है। तो देखिए लंबे प्रश्न कहाँ से पूछे जाने की संभावना है, खासतौर से आप देखेंगे यूनिट पाँच से लेकर यूनिट दस तक जो टेक्स्ट लगे हुए हैं उनके अंदर से ज़्यादा चांसेज हैं पूछे जाने के, ठीक है।
कथन के रूप में हो सकते हैं या फिर कुछ नया ढंग अपनाया जा सकता है। लेकिन इस तरीके के प्रश्नों की संख्या मेरे हिसाब से 20-25 के आसपास में रहेगी, बहुत ज़्यादा नहीं रहेगी। इसको लेकर आपको बहुत घबराना भी नहीं है कि अब मैं क्या करूँ, मैंने बहुत तैयारी की थी, फलाना चैनल पर पढ़ा था, ढिकाना चैनल पर पढ़ा हुआ था, सबने धोखा दिया। इस तरीके की बातें आपके दिमाग में नहीं आनी चाहिए। ज़ाहिर सी बात है कि हम भी जब परीक्षार्थी हुआ करते थे, हालांकि हमने कभी कोचिंग इत्यादि नहीं की, जिस ये परीक्षाओं की मैं तैयारी आप लोगों को कराता हूँ, अब सेल्फ स्टडी के माध्यम से ही हम करते रहे, लेकिन परीक्षार्थी के तौर पर ये मन में आता है कि कई बार जब हमारे मन मुताबिक क्वेश्चन पेपर नहीं आते हैं तो अपनी जो कमजोरियां होती हैं दूसरे के ऊपर थोपने की कोशिश की जाती है, इससे संतुष्टि मिलती है। लेकिन मैं आप सभी से यही कहूँगा कि जो भी कुछ आप पढ़कर गए हैं उसमें से पचहत्तर परसेंट आपको तथ्य मिलेंगे ही, आपकी तैयारी से जुड़े हुए रहेंगे, इसलिए आपको घबराना नहीं। अंत में यही मैं कहूँगा कि बिना घबराए सावधानी से आपको करना है, ठीक है। आप पेपर वन या फिर पेपर टू, जिसमें जो आपको अच्छा लगता हो, जिसमें आपको लग रहा हो कि हम बेहतर कर सकते हैं, खासतौर से पेपर टू आपका सब्जेक्ट है तो जाहिर सी बात है कि इस पर आप ज़्यादा फोकस करेंगे। पेपर वन में कम से कम आप 25 से 30 क्वेश्चन तक जाने का प्रयास कीजिए और बाकी जितना बढ़ा सकेंगे उतना आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। तो प्रिय विद्यार्थियों, मुझे लगा कि जो भी हमने लोगों के माध्यम से विश्लेषण पाया हुआ है आप सभी को शेयर करूं कि री एग्जाम है तो पेपर कठिन आएगा, ऑफलाइन की अपेक्षा थोड़ा सा अंतर है ऑनलाइन में, पेपर सीधे सीधे भी आ सकते हैं प्रश्न और कई बार बड़े क्वेश्चंस भी आ सकते हैं। बड़े क्वेश्चंस को देख के आपको बिल्कुल घबराना नहीं है। पेपर वन की जो हिंदी है वो अगर आपको समझ में नहीं आती है तो अंग्रेजी को भी मिलाकर पेपर को हल कीजिए। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप अपने पर विश्वास बना कर रखिए, घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। सावधानी से करेंगे तो जो क्वेश्चन आपको शुरुआती दौर में नहीं आते हुए मालूम होंगे, बाद में पता चलेगा कि आप उसको भी सॉल्व कर पा रहे हैं। तो इन बातों को आप बिल्कुल ध्यान में रखिए और अच्छे से एग्जाम दीजिए। तो मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।